तो आप लोगों ने देखा होगा कि refurbished phone काफ़ी कम प्राइस में मिल रहे होते हैं। अब ऐसे में हमारे मन में कई सारे सवाल आते हैं कि यार ये refurbished phone कौन से होते हैं, ये कहाँ से आते हैं, इतने कम प्राइस में क्यों मिल रहे होते हैं और फिर ये आपको लेने चाहिए या फिर नहीं लेने चाहिए। ऐसे काफ़ी सारे सवाल हैं जिनका आज इस वीडियो में मैं आपको जवाब देने वाला हूँ। सारी चीज़ें आप लोगों के सामने क्लियर करने वाला हूँ। refurbished phone क्या होते हैं, एंड तक अगर आप इस वीडियो को देखोगे तो आप खुद समझ जाओगे कि ये फ़ोन आपको लेने चाहिए या फिर ये फ़ोन आपको नहीं लेने चाहिए। ये वीडियो आज आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है, तो अभी से इस वीडियो को लाइक कर दो और चलो हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला सवाल है कि ये refurbished phone होते क्या हैं और ये फ़ोन आते कहाँ से हैं। देखो, अगर हम ये जान लेंगे कि ये फ़ोन होते कौन से हैं, इनका सोर्स क्या है, कहाँ से आते हैं, तो हम इनको लेने या ना लेने का जो डिसीज़न है वो काफ़ी आसानी से ले पाएंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं कि ये फ़ोन होते कौन से हैं। देखो, आपको पता होगा कि ये refurbished phone नए तो नहीं होते और ना ही ये फ़ोन पुराने होते हैं, तो फिर ये फ़ोन होते कौन से हैं। देखो भाई, जब भी कोई एक नया फ़ोन खरीदता है, चाहे वो फिर ऑनलाइन अमेजोन, फ्लिपकार्ट या कहीं से खरीदे या फिर ऑफलाइन मार्केट में किसी शॉप से खरीदे, तो आपने देखा होगा कि एक रिटर्न और रिप्लेसमेंट पॉलिसी होती है कि जिस फ़ोन को आप खरीद रहे हो टेन डेज़ की या फिफ्टीन डेज़ की, सभी की अलग अलग पॉलिसी होती है कि जो आप फ़ोन खरीद रहे हो अगर इसके अंदर किसी तरीके का कोई इशू आता है, मान लो सॉफ्टवेयर बेस्ड कोई इशू है या उस पर फिजिकली कोई डेंट है और उस पर कोई बड़ा स्क्रैच है, तो आप उसको रिटर्न पॉलिसी के अंदर वापस कर सकते हैं। अब ऐसा बहुत लोगों के साथ में होता है कि उन्होंने कोई नया फ़ोन खरीदा और उनके फ़ोन में किसी तरीके की कोई प्रॉब्लम निकल गई, चाहे वो सॉफ्टवेयर बेस है उसमें फिर फिजिकली कोई भी कमी है, तो लोग उसको क्या करते हैं कि फिर वापस कर देते हैं। जब उस फ़ोन को वो वापस कर देते हैं तो वो वापस सेलर उसको ब्रांड के पास भेज देता है। फिर ब्रांड क्या करता है कि उसमें जो भी प्रॉब्लम हुई होती है जिसकी वजह से कस्टमर ने उसको वापस किया है, उस प्रॉब्लम को ठीक करके वापस से सेलर के पास भेज देता है उस फ़ोन को बेचने के लिए। लेकिन फिर वो फ़ोन नया नहीं कहलाता, वो फ़ोन बन जाते हैं रिफर्बिश्ड। लेकिन अब यहाँ पे एक कंडीशन और है कि रिफर्बिश्ड भी दो टाइप के होते हैं। आप लोगों ने देखा होगा, एक तो होता है ब्रांड certified refurbished और एक होता है खाली refurbished. अब इन दोनों में डिफरेंस क्या है? देखो, जो ब्रांड certified refurbished है उस केस में होता है कि जो फ़ोन में प्रॉब्लम आ गई होती है उसको ब्रांड ठीक करके देता है, यानी जो फ़ोन का ओरिजिनल मैन्युफैक्चर है वो उसको रिपेयर करता है, और जो खाली refurbished है उसमें किसी लोकल इंजीनियर से या किसी थर्ड पार्टी रिपेयर सेंटर से ठीक करा के उसको बेचा जाता है। तो यहाँ तक तो हमारे ये समझ आया कि भाई ये refurbished phone होते क्या हैं और ये फिर आते कहाँ से हैं। अब दूसरा सवाल ये आता है कि ये फ़ोन कम प्राइस में क्यों मिल रहे होते हैं। देखो, जैसा कि हमने अभी जाना कि जिन फ़ोन्स के अंदर कोई प्रॉब्लम होती है, किसी इशू की वजह से कस्टमर उनको रिटर्न कर देते हैं, उनके अंदर जो भी इशू होता है वापस से उसको ठीक करा के रिपेयर करा के बेचते हैं। देखो, अगर उसको नए के प्राइस में बेचेंगे तो refurbished phone कोई नहीं खरीदेगा, सब नया वाला खरीदेंगे, इसलिए refurbished phone की कम प्राइस करके उनको बेचा जाता है। अब refurbished phone आपको कई जगह पे मिल जाएंगे, ऑनलाइन अमेजोन पे भी मिलते हैं रिन्यूड के नाम से, फ्लिपकार्ट में टू गुड के नाम से मिलते हैं, गूगल पे आप सर्च करेंगे तो और भी ऑनलाइन बहुत सारी जगह पे आपको ये refurbished phone मिल जाएंगे। आपके आसपास मार्केट में अगर आप देखेंगे तो वहाँ पे भी बहुत सारे शॉप वाले हैं जो कि refurbished phones को बेचते हैं कम प्राइस में। अब तीसरा और लास्ट सवाल ये है कि क्या आपको ये refurbished phone लेने चाहिए या फिर नहीं लेने चाहिए। देखो, यस, आप इन फ़ोन को ले सकते हैं, लेकिन कुछ कंडीशन है, अगर वो फुलफिल हो पाती हैं तभी आप इन refurbished phone को ले सकते हैं, अदरवाइज आपको ये refurbished phone बिल्कुल भी नहीं लेने चाहिए। अब वो कंडीशन क्या है वो आपको मैं बता देता हूँ। सबसे पहली चीज़ आ जाती है यहाँ पे प्राइस। सबसे पहले आपको प्राइस देखना है। जो भी फ़ोन आप रिफर्बिश्ड खरीदना चाहते हो या खरीदने जा रहे हो ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन, पहले आपको ये देखना है कि जो आप फ़ोन ले रहे हो उसका नया प्राइस कितना है। यानी कि अगर कोई बीस हज़ार रुपये का फ़ोन है, refurbished आपको सत्रह या अठारह हज़ार रुपये में मिल रहा है, तो ऐसे में आपको हज़ार दो हज़ार और ऐड करके एक नया फ़ोन ही लेना चाहिए। सेकंड चीज़ आती है वारंटी, जहाँ पे आप लोगों को हमेशा चेक करना है, चाहे आप फ़ोन ऑनलाइन लो या फिर ऑफलाइन किसी शॉप से, कि भाई आपको वारंटी कौन दे रहा है, सेलर दे रहा है या ब्रांड की तरफ से आपको मिलेगी। क्योंकि जो refurbished phone होते हैं उनमें छः महीने की वारंटी मिलती है। अब मैं रिकमेंड करूंगा कि जहाँ पे ब्रांड की तरफ से वारंटी मिल रही हो वो काफ़ी ज़्यादा बेहतर रहता है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है जहाँ पे सेलर अपनी तरफ से वारंटी देता है वो फ़ोन ब्रांड certified refurbished नहीं होते, तो आप उन फ़ोन को स्किप कर सकते हैं। और अगर आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छी डील वहाँ पे मिल रही है तो आप सेलर से पहले ये क्लियर कर सकते हैं कि कल को अगर इसके अंदर कोई प्रॉब्लम आ जाएगी तो आप फ़ोन को कहाँ पे रिपेयर करा के दोगे, ऑफिशियल सर्विस सेंटर पे कराओगे या अपने पास करा के दोगे, तो ये चीज़ आपको क्लियर कर लेनी है। थर्ड यहाँ पे कंडीशन आ जाती है एसेसरीज। देखो, जिस भी सेलर से आप फ़ोन ले रहे हो आप पहले उससे ये पूछ लेना कि जिस प्राइस में फ़ोन दे रहा है कि आपको ओरिजिनल एसेसरीज भी साथ में मिलेंगी या फिर कोई उससे कॉम्पैटिबल थर्ड पार्टी एसेसरी वो आपको देगा। अगर ओरिजिनल देता है तभी आपको फ़ोन लेना है, अगर थर्ड पार्टी एसेसरीज देता है तो ऐसे में आपको फ़ोन बिल्कुल स्किप कर देना चाहिए। अब लास्ट यहाँ पे एक और चीज़ आ जाती है, ये ऑफलाइन मार्केट में कई बार होता है, बहुत सारे लोग इंपोर्टेड फ़ोन्स रखते हैं जिनको कम प्राइस में बेचते हैं। तो आपको देखना है कि जो फ़ोन आप खरीद रहे हो उससे पूछ लेना कि वो फ़ोन इंपोर्टेड तो नहीं है। अगर आईफोन है तो आप ले सकते हैं क्योंकि एप्पल की इंटरनेशनल वारंटी होती है, लेकिन बहुत कम ऐसे मोबाइल ब्रांड है जो इंटरनेशनल वारंटी देते हैं। ऐसे में मैं रिकमेंड करूंगा कि सिर्फ आईफोन ही आप इंपोर्टेड खरीदें और दूसरे एंड्रॉयड फ़ोन इंपोर्टेड मत खरीदना, क्योंकि कई बार ऐसा होता है, पहली बात तो जो सर्विस सेंटर है वो इंपोर्टेड फ़ोन को कल को ठीक करा के नहीं देगा, कोई प्रॉब्लम आती है तो। और ऐसी भी कई सारी चीज़ें हैं जो कि इंपोर्टेड फ़ोन की इंडिया में आने के बाद नहीं काम करती हैं, तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है, फिर आप एक refurbished phone खरीद सकते हैं। और इन कंडीशन को फुलफिल नहीं करता है तो आपको फ़ोन एकदम स्किप कर देना चाहिए और एक नया फ़ोन ही खरीदना चाहिए।
I hope आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे, आप समझ चुके होंगे कि refurbished phone क्या होते हैं, कहाँ से आते हैं, आपको लेने चाहिए या फिर नए लेने चाहिए। अगर हेल्पफुल वीडियो ये लगी हो तो लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके यार बेल आइकन प्रेस कर लो ऐसी और वीडियोस देखने के लिए। मैं मिलता हूँ एक नई वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye.